तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Spider Tanks के बारे में लास्ट ताइम हमने टाउंस्टार के बारे में बात किया था उसका सारा इनिशल गेमप्ले आपको बदाया था कहल के कैसे आपको शुरुवात करनी है उस गेम की कैसे अकाउंट क्रेट करना है तो अगर आपने वीडियो वह देखा नहीं है तो प्लीज जरूर चेक आउट कीजिए वह वीडियो को और आज हम बात करने है Spider Tanks के बारे में यह है गाला गेम का गेम है जिससे खेल के पैसे अन कर सकते है तो हमें पैसे देना पड़ेगा तो यह गेम है Spider Tanks यहां पे हम देख किया है allowing players to own their garage and earn rewards for playing तो आज तक हम जो गेम खेलते थे उसमें जो भी हमारे assets रहते थे अगर मान लोग car racing का game था तो जो भी cars रहते थे उसका सारा control एक central authority के पास था game creators के पास था ब्लॉक्चें की वज़े से अब वो सारी चीजे decentralized होगी है हम जैसे shooting games होते है विससी spider tank के हमारा tank रहेगा और हमें tank लेके अपना fight करना है battle जीतने है तो सारी चीजे समझेंगे तो यहां पर हमारा tank खुद build करना है और जो भी हम build करेंगे अपना tank उसकी ownership हमें मिल जाएगी वो decentralized central authority इसमें involved नहीं है तो यहां पर हम देख सकते है अलग अलग चीजे है यहां पर लिका है select weapon तो जो gun हमें चीजे है वो हम choose कर सकते है यहां पर उसके बाद नीचे लिका है body तो यहां attributes अब select करें उसकी efficiency हमें यह graph से पदा चलती है तो यहां पर हम देख सकते हैं जैसे body change करते है तो इसकी speed healthy है सारी attributes से उसमें changes है उसकी efficiency यह graph से पदा चलेगी तो यह था basic हम gameplay में सारी चीजे जानेगे अब दीरे दीरे तो यहां पर games mode की बात किया जाए तो यहां पर team date match यहां पर teams की मतलब shoot करना है जो जादा kill करेगा specific time में वह जीत गया तो यह भी एक mode है दूसरा mode है capture the chicken तो यहां पर जो running chicken moving chickens जाए जो जादा से जादा वो time में catch करता है वो team जीत जाती है तो तीसरा है capture the flag इसमें एक flag होगा और जो flag वो time frame में सबसे ज्यादा time जो team hold करेगी वो जीत जाएगी और यह है उसके अलग अलग अरिना जिसमें हम battle कर सकते हैं यह check out कर सकते है और यहां पर जैसे लिखा है own victory claim reward जीतने के बाद हमें rewards मिलेंगे तो यह सारी चीज़े अब हमने website के तूरू समझ लिए इसे खेल के सारी चीज़े प्राक्टिकल जानेंगे यह था गेम के बारे में थोड़ा सा information इनके official website से अब game खेलते हैं और देखते हैं क्या चीज़े करनी है कैसी इसकी शुरुवात करनी है सारी चीज़े जानेगे तो इस वीडियो को एंड तक देगे तो गाला गेम्स के official website पे आने के बाद games tab में हमें हमें जाना ह पाद हमें दिखता है spider tanks यहां पर हम अभी play का option दिख रहा है बड़ आपको नहीं दिखेगा क्योंकि इसको खेलने के लिए website launcher download करना पड़ता है जो मैंने कर दिया है तो आपको play के जगर पे website launcher रहेगा option तो आप उससे select कीजिए वो download कीजिए 5 minutes लगेंगे setup है काफी easy है वो अब हम इसे खेलने की शुरुआत करते हैं तो जब आप website launcher download करोगे उसकी बाद आपके desktop पे एक shortcut create हो जाएगा वो shortcut open करने के बाद वो आपको यहां पर redirect करेगा तो यहां पर हम देख सकते है spider tanks के बारे में information पे information है कुछ videos है जिसको हम देखके इस game के बारे में और जान सकते बढ़ हम खेलते समय सारी चीज़े जाने के इसमें अलग-अलग NFTs है जो हम इसमें खरीद सकते हैं और इसे खरीदने के बाद ownership का right हमें मिलेगा तो यहां पर देख सकते हो हम लोग अलग-अलग bodies है अलग-अलग attributes है वह हम खरीद सकते हैं अगर हमें खरीदना है तो मैं अगर आपको पता नहीं है तो उसमें पैसा मट डालिए अगर आप beginner है अभी इसे शुरुबात कर रहे है ऐसे गेम्स खेलने की तो मैं आपको request होगा कि प्लीज ऐसे चीज़ों में पैसा बिल्कुल भी मट डालिए क्योंकि अभी इसका ज्यादा क्रेज़ा है यह trending में है blockchain games web 3 तो इसके वज़े से pumping and dumping काफी चल रहा है project को लोग pump करते हैं pump करने के बाद वो जब उसकी value हाई हो जाते है ज्यादा users आते हैं अपने पैसे लगाते हैं तो dumping चलो हो जाती है जिसके वज़े से जो token की value रहती है को गिरने लगती है तो उसके वज़े से काफी नुकसान होता है तो मैं आपको recommend करूंगा कि अगर आपको चीजों के बार में पता नहीं है तो प्लीज उसमें पैसे मत लगाई है यहां पर सबसे important बात है victory points तो इसमें क्या रहता है अपने tank की rarity और जो हम game जीते हैं यह दोनों चीजों के हिसाब से हमें यह victory points मिलता है battle matchmaking जैसे हम PUBG या fortnight खेलता है battle matchmaking randomly players आते हैं अपनी team बनती है और opposite की team बनती है और यह match होने के बाद match शुरू हो जाती है और जो सबसे ज्यादा वो time frame में kill करता है वो जीत जाता है यहां पर check region से server के लिए आप कर सकते हो अब main option है garage तो garage में यह देखो यह सारी चीज यह जो body है अब यहां पर हमें खुद customize करनी है चीज़ें यह सारी चीज़ें फ्री है तो हमें जो body पसंद है वो डाल सकते हैं और यह body की efficiency हमें यहां पर दिख सकती है body का नाम है tortoise यहां पर armor speed इस सारी चीज़ें हमें यहां से पता चलती है तो आप उसके हिसाब से select करो कि आपको कौन से चीज़ें उसके बाद उसके बाद हम आते हैं दूसरे attribute पर तो body अभी यह मैंने select कर लिए है यह वाली करता हूँ उसके बाद second है weapons तो अभी यहां पर अलग अलग weapons है जिसकी efficiency हमें यहां पर दिख सकती है blade spinner यहां पर देख सकते है तो इसके जो भी attributes है reload time range projectile speed यह सारी चीज़ें हम यहां से पता तो आपको जो सही लगेगा वो कर लो मैं बता रहा हूँ इसके लिए बिल्कुल मत करना आप खुद चीज़े अपने दिमाग से खेलो try करो और बाद में आप changes कर सकते हो यह सारी चीज़े तो आप यह सारी चीज़े explore कर यह सारी मैं select करता हूँ एक तो देखते है कौन सा better ह तो चलो यह शॉकर नाम का weapon select कर लिया उसके बाद यहाँ पर है ability तो यहाँ पर अलग-अलग attributes है हम यहाँ पर पढ़ सकते है energy required projectile damage explosion radius यह सारी चीज़े तो randomly में select करता हूँ यहाँ तो machine gun turret मैंने select कर दिया है अब second ability है यह smoke canister तो यह मैं select करता हूँ यह by default तो यह इसे लेता हूँ यहाँ पर प्रॉप्स यहाँ पर एक यह option है तो कुछ करने सब्सक्रीन आपको जो color अच्छा लगता है वो कर लो में को यह सही लगा तो मैं red and cold ही रखता हूँ यह सारी करने के बाद आते back पर यह अपना ready है तो नीचे right corner में हम दे सकते दो option है create party and social social में आप इस game में friends बना सकते हो और create party में आप अपने दोस्तों के साथ team बना के खेल सकते हो जैसे हम अलग-अलग shooting games खेलते आए तो मैं आपको recommend करूँगा कि आप यह games अपने friends को भी refer करो उनको भी बता कि कैसे आप यह games खेल के पै करते हैं match find कर रहा है तो मैं बोल रहा था कि आप अपने दोस्तों को भी यह game refer करो और जो भी आपको rewards मिलेंगे refer करने के बाद वह भी claim करना उनको बताना कि कैसे यह games को आप खेल के पैसे अन कर सकते हो और आपको यह डिक्कर आदी है तो आप मुझे message करो और अपने चैनल क को हासिल करने के लिए मुझे आप जैसे लोगों की जरुवत है तो गेम हुआ है शुरू अब तीन लोग की टीम है यहां पर देख सकते हूं जो opposite टीम में है यहां पर हम देख सकते हैं और मुझे मार दिया गया है में को दूब को समझ रहा है कि इतना fast चीज़े हो रही है अब यहां पर आएं तो फर्स टाइम है देखते है अभी यहां पर आयें तो गेम के दिसमझ आए जो यहां पर आपको दिख रहा है ग्रीपास इसके पास भी क्लेक्ट करना है गेम कर दूसरी बार मर गया उब है मैं को कुछ समझ रहा है यह इतनी चीज़े fast हो रही है अब आप आपको टाइम फ्रेम में आप जितनी बार मर गया उतनी बार जिंदा भी हो जाओगे तो यहां पर ऐसा नहीं कि एक बार मर गया तो मर गया तो गेम खेलने तो मजा आ रहा है अभी शुरुआत है तो छोड़ा टाइम लगेगा हाथ बैटने के लिए यहां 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 पर ग्रीन में वह भी क्लेक्ट करने हमको गेम कहलते समय और थोड़ा टाइम लगेगा गेम पर हाथ बैटने के लिए अफकोस नहागे में कुछ आईडिया नहीं है तो शुरुआत में टाइम लगता ही है सीखने समझने के लिए तो यह आगया दूसरा टाइक तक तीन बार मराओ बड़ खुशी है कि एक बार मरो यह चोती बार मर गया है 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 हमारी टीम ने काग तर दो ही किल किया और उन लोग ने दस बार मारा है वलोग को तो क्या है है जो में बताएं कि पासल समय क्लेक्टर ने यह आगया यह यहां से एक ताइंग यह बार भी मार दिया है वाई कुछ तर गया यह मैं को पासल देखना है क्लेक्ट करके कि क्या है इसे कैसे क्लेक्ट करना है तो में पीछा तो पासल क्लेक्ट करने के लिए यह था पासल मैच हुआ एक हत्म यह जो पासिल से मैं अब भी कलेक्ट नहीं कर पाया इसे बट ऐसे हमें कलेक्ट करना है और रेट टीम जीत गई अफकोस हम हार गए इनका स्कूर था 16 और हमारा स्कूर था 3 और यहां पर यहां पर हमारा स्कूर डामेज बैटल रेटी है सारी चीज़े पाता चल रही है अफकॉस फर्स टाइम था गेम समझने में टाइम लगेगा गेम पर हाथ बैठने के लिए तो यह था फर्स टाइम तो मैं आपको बोल रहा हूं कि जो लिंक दे रहा हूं मैं आप जाए आते रहेंगे तो आप यह चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपने वाले वीडियो आपके मिस ना हो और आप यह गेम को समझ सके और इस गेम को खेल के पैसे अंग कर सके तो दोस्तों पहली भार हमें यह स्पाइडर टैंक गेम को खेला है तो इस गेम के उपर कर दोस्तों पहले के लिए मैंने आपको बेसिक सी चीजें बता दी है आई होड़ आपको यह अच्छा लगए वैसे इंटरस्टिंग तो है काफी क्योर्सिटी थी इस गेम के बारे में तो आई होड़ आपको यह वीडियो अच्छा लगा आपको इस गेम के रिलेटेट और उसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि आपको रेफरिंग रिवर्ट्स मिले और आप दोनों का भी उससे फाइदा होगा तो यह था आज का पहला दिन चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाले समय में जो भी गेम प्ले के वीडियो से चाहे वह आज के हो यह सारी चीजों से आपको फाइदा होगा आपको अलग अलग ब्लॉक्चेंट गेम के बारे में पता चलेगा सीखने मिलेगा और आप यह सारी चीज़ें सीख के पैसे अन कर पाओगे मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी इंट्रेस्टिंग कॉंटेंट के साथ तब तक बाई बाई